हरिओम मित्रों, ज्ञान मंत्र एवं आयुर्वेद में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है और ईश्वर आप सबका मंगल करे। मित्रों, आज के इस वीडियो में हम आपको गर्भ धारण होने के बाद कुछ उपाय किए जाते हैं, इसके विषय में जानकारी देंगे। हालाँकि ये जानकारी हम पहले भी दे चुके हैं और इस जानकारी के उपाय के बाद जो परिणाम लोगों को प्राप्त होते हैं वो उनके लिए उनकी इच्छा के अनुरूप होते हैं। इस कारण इस उपाय को हम पुनः आपको बताना चाहेंगे। जिनका भी गर्भ धारण जैसे हो जाता है, जब आपको ये पता चलता है कि आप कंसीव आपका हो गया है, आप टेस्ट करते हैं, तो इसके बाद कुछ उपाय होता है, उसको करना चाहिए, क्योंकि ये सबसे उत्तम उपाय माना जाता है। और देखिए, एक बात ये बता दें कि योग, जैसे जो लोग पूछते हैं कि योग क्या है, कब योग बनेगा, इसके लिए बिना कुंडली की कुंडली की योग्यता देखे कोई भी जानकारी नहीं दी जाती, कोई राशि से नहीं बताया जाता, क्योंकि देखिए राशि जो होती है, अभी बारह राशि है, बारह राशि में सभी लोग होते हैं। अब आप किसी एक राशि को नाम देते हैं कि ये राशि हमारी है, इस राशि से बताइए योग कब बनेगा, तो उस राशि से आप ही नहीं हैं, बहुत से लोग हैं, तो किसके लिए बता दिया जाए। और जो आपका व्यक्तिगत डिटेल्स होता है वो आपके लिए होता है। तो ये समझना चाहिए कि आप अपनी जानकारी के लिए, अपनी निजी जानकारी के लिए आपकी व्यक्तिगत डिटेल्स होनी चाहिए, यानी डेट ऑफ बर्थ पति या पति पत्नी किसी की भी होनी चाहिए, उसके हिसाब से योग देखा जाता है। और योग अगर है आपके पास, संतान योग अगर आपके लग्न में है तो शत प्रतिशत उसकी प्राप्ति आपको होती है। अगर योग नहीं है तो नहीं होगा। जैसे जिनको दो तीन कन्या हो गई, अब संतान योग के लिए पूछते हैं, तो अगर योग है आपके पास तो दो तीन कन्या के बाद भी आपको निश्चित रूप से होगा, क्योंकि हुआ है इसलिए आपको बता रहे, नहीं है तो नहीं होगा। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी चाहिए कि अगर आप ये प्रश्न करते हैं तो बिना उस डिटेल्स को देखे उसके लिए आपको कोई सही समय, योग या कब ट्राई करना चाहिए, कौन से वर्ष में बन रहा है, ये जानकारी नहीं दी जा सकती है। और देखिए, मुख्य रूप से आज का जो विषय हमारा, इसमें आपको बता दें कि देखिए गर्भधारण जैसे हो जाता है तो आपको एक शिवलिंगी के बीज का उपाय है, सबसे सर्वसिद्ध उपाय है। और ये आ, हमने जिनको भी बताया है, उनको व्यक्तिगत रूप से जिनको बताया है उनको भी लाभ प्राप्त हुआ है। शिवलिंगी के बीज के उपाय में आपको करना क्या है कि देखिए, आपको जैसे ही आप गर्भधारण आपका होता है तो आप एक भूरे रंग का शिवलिंगी का बीज आता है उसको ले सकते हैं, या फिर एक काले रंग का आता है। और अधिकतर प्रयास करें कि भूरे कलर के शिवलिंगी के बीज का प्रयोग करें, वो सबसे अच्छा होता है। ये बीज आप बाजार से ले सकते हैं और बीज को आपको सौ ग्राम की औसत मात्रा में लेना है, उसको लीजिए, फिर रात भर पहले पानी में भिगो दें, धूप में दिन भर सुखा लीजिए। दूसरे दिन पूरी तरह से सूख जाने के बाद, मतलब उसको अच्छी तरह से साफ कर लीजिए, उसमें जैसे कचड़े वगैरह होते हैं इनको आपको निकाल लेना है। इसके बाद आपको उसे पीस लेना है, बारीक अच्छी तरह से पीस लें। और आपको जैसे प्रयोग करने का देखिए तरीका जो है, आपको इतना नहीं लेना है जितना आपने लिया है। एक खुराक जो होती है वो औसतन 10 ग्राम की होनी चाहिए। 100 ग्राम इसलिए हमने आपको बताया कि जैसे आपके सुखाने में या पीसने में कुछ चीज़ें खराब हो जाती हैं, वेस्ट हो जाती हैं, तो आपको इतना लेना है और 10 ग्राम की पुड़िया बनानी है। जो आपने पिसाई कर ली है उसमें 10-10 ग्राम की तीन पुड़िया आपको बनानी है। कागज़ की पुड़िया आप बना लीजिए, औसत मात्रा 10 ग्राम होनी चाहिए एक खुराक आपकी। और ये आप आ, आ, मतलब सप्ताह में किसी भी दिन इसको आप कर सकते हैं। वैसे शुरुआत करने के लिए सबसे अच्छा समय जो होता है वो रविवार का दिन होता है या फिर गुरुवार का दिन होता है। ये दो दिन से आप शुरुआत कर सकते हैं, जैसे तीन दिन लगातार करना होगा। और इसको करने के लिए आपको, जैसे आपने इसकी पिसाई करके रख ली, रविवार को सुबह स्नान के बाद थोड़ा सा आपको पहले से व्यवस्था करनी होगी। गाय का दूध, कच्चा दूध, गाय का दूध आपको लेना है करीब 100 ग्राम की मात्रा में, 100 एम एल आपको मिल जाए, यानी उस जो पिसे हुए चूर्ण है शिवलिंगी के बीज का, उसका सेवन करने के लिए। और गाय का दूध अगर आपको वो मिल जाए जो गाय बछड़े को जन्म दी है, उस गाय का दूध मिल जाए तो और अति उत्तम होता है। और देखिए, गाय के दूध के अलावा और किसी भी चीज़ का प्रयोग नहीं करना है आपको। ये व्यवस्था आपको अपनी करनी है। अब इसमें ये आप कहेंगे कि गाय का दूध नहीं मिलता है या आपके पास उपलब्ध नहीं है, तो फिर ये आपकी समस्या है। इसमें आपको गाय का दूध ही प्रयोग करना चाहिए। और ये जब आपको गाय का दूध उपलब्ध हो जाए तो ये आपको प्रतिदिन लेना है, तीन दिन तक सौ ग्राम की मात्रा में। ऐसा नहीं कि एक बार दूध लेके आप रखकर रोज उसका प्रयोग करें। और ये सुबह सुबह स्नान के बाद नौ बजे के पहले आपको आ, ये शिवलिंगी के बीज का सेवन करना है एक पुड़िया का, और गाय के दूध के साथ सेवन करिए। इसके बाद किसी भी घर के एकांत कमरे में आप 10 से 15 मिनट तक लेट जाएं, पूरब की ओर मुख करके लेटिए और इस मन में ये भावना रखें, भगवान शिव की उपासना करें, ये कामना करें कि जिस कामना उद्देश्य से आपने उनके बीज का सेवन किया है उस कामना को पूरा करें, भगवान शिव की उपासना करें, उनका मन में स्मरण करें। और 10-15 मिनट के बाद आप कमरे से बाहर निकलें तो ये ध्यान रखें कि जब सामने आप निकलते हैं तो आपके सम्मुख कोई पुरुष मिले या बालक मिले, कोई स्त्री या कन्या आपके सामने प्रथम दृष्टि में ना आए, ये ध्यान रखने की बात होती है। और इसी विधि के साथ आपको तीन दिन करना है। जैसे रविवार को आपने शुरू किया तो रविवार, सोमवार, मंगलवार, गुरुवार के दिन आपने शुरू किया तो गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, तीन दिन आपको लगातार ये करना है। और जब तीन दिन का काम आपका पूरा हो जाए तो उसके बाद जैसे घर के निकट कोई शिव जी का मंदिर हो तो वहाँ जाकर आप भगवान शिव को प्रसाद चढ़ाएं, जल अभिषेक करें और जैसे कुछ दान वगैरह आप किसी को दे सकते हैं, गुरु को, पंडित को या किसी को भी कुछ धन का दान दे सकते हैं, जिससे आपका ये पूर्ण आहुति हो जाती है, आपने जो उपाय किया।
तो ये विधि आपको प्रयोग करनी चाहिए उपाय के लिए। ये सबसे अच्छा उपाय है। और अगर आपके पास योग होता है, संतान का योग है आपके जीवन में, तो ये उपाय आपके लिए सर्वसिद्ध हो जाते हैं। और देखिए, योग जिनके पास नहीं होता है तो कोई भी उपाय उनके लिए लाभप्रद नहीं होता है जब तक कि योग आपके पास ना हो, क्योंकि योग आपका भाग्य होता है। योग को भाग्य कहा जाता है। जो चीज़ें आपके भाग्य में नहीं हैं वो किसी भी प्रयत्न से नहीं प्राप्त होती है। तो ये आज के वीडियो के लिए कुछ विशेष जानकारी थी।